jyoti Singh, तुम अपने आप को समझती क्या हो? किसी के बारे में कुछ भी भोंक दोगी और जनता उस पर विश्वास कर लेगी? और क्या कह रही थी कि अक्षरा Pawan Singh की पहली पत्नी है? तो तू मुझे ये बता कि Pawan Singh ने जब Akshara Singh को छोड़ दिया तो मुआवजे में कि, कितना करोड़ दे दिया था Akshara Singh को? जो तुम मांग रही हो, क्या करोड़ मांग रही हो, अपना याद है ना? किसी के ऊपर उंगली उठाने से पहले ना पहले खुद को देख लो, तुमको कोई देखा है कि तुमने क्या क्या किया है? और मीडिया वाले उनसे इंटरव्यू में पूछ रहे हैं कि क्या आपकी बेटी प्रेग्नेंट थी तीन महीने की? पूछो उस बाप से, उसके दिल पे क्या बीत रहा है। तुम तो ही ही करके बस कुछ भी बोल दी।
हम्म।
तो मैं उनके लिए ये कहना चाहूंगी कि आपको भी इतना पढ़ी लिखी होंगी, आपको भी पता होगा ना कि जुर्म करने से ज्यादा जुर्म सहने वाला गुनहगार होता है।
तो हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Pawan Singh की वाइफ jyoti Singh के बारे में, जिनका हाल ही में इंटरव्यू हुआ था, जिसमें इन्होंने Akshara Singh को टारगेट रख के Pawan Singh को बहुत सारी बुराइयां की थी।
चलो इन्होंने Pawan Singh को बोला, जो कुछ भी कहा ये इनका निजी मामला था, इनको पूरा हक है वो चीज बोलने का, लेकिन जो बात इन्होंने Akshara Singh को बोला है भाई, वो चीज इतनी बुरी लगी ना, इतनी बुरी लगी ना कि क्या मैं बताऊं।
ये गलत है दोस्तों, Akshara Singh के बारे में उनको नहीं बोलना चाहिए था, क्योंकि Akshara Singh अब ये सब लाइफ छोड़ के अपना अलग एक लाइफ जी रही है।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप खुद ही सुन लो कि क्या कहा है उन्होंने।
एक महीने तक वो आए नहीं। एक महीने आए ही नहीं, वो एक महीने तक Akshara Singh के साथ ही थे।
Pawan Singh जी एक महीने तक मतलब शादी के बाद आए ही नहीं।
एक अक्षरा प्रेग्नेंट थी तीन महीने की।
सो दोस्तों देखा आपने इन्होंने कैसे Akshara Singh की इज्जत उछाल रही हैं, बोल रही हैं, हाँ बोल रही हैं कि तीन महीने के प्रेग्नेंट थी।
हंस हंस के वो भी।
अच्छा, अक्षरा अक्षरा जी प्रेग्नेंट भी थी।
तीन महीने।
अक्षरा जी ने खुद बोला था कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और Pawan Singh के बच्चे की माँ बनने वाली हूँ।
जी।
Pawan Singh जी शराब का भी सेवन करते थे।
हाँ, करते हैं। <laughs>
जब तुम्हारे साथ इतना टॉर्चर होता था, वो शराब पी के आके तुमको बोलते थे, डांटते थे, मारते थे, तुमको सुसाइड करने पे मजबूर करते थे, तो तुम तीन चार साल से कर क्या रही हो यार? ये एक्शन पहले ले लेना चाहिए था तुमको।
और
तरीके से लड़कियां कहा जाता है कि Pawan Singh पावर स्टार की दीवानी है, शादी करने के लिए मतलब कहा जाता है मरती हैं, तो अगर आपसे होती है।
दूर का ढोल सुहावन लगे, मुझे वो पता है।
हाँ, दूर का ढोल सुहाना
और इस इंटरव्यू को अगर आप पूरा देखेंगे तो उसमें jyoti Singh का उस इंटरव्यू के अंदर तीन से चार पहेली हो गया है, जो कि कहावत बोलती है, कभी बोलती है कि दूर का ढोल सुहावन होता है।
हम्म।
तो मैं उनके लिए ये कहना चाहूंगी कि आपको भी इतना पढ़ी लिखी होंगी, आपको भी पता होगा ना कि जुर्म करने से ज्यादा जुर्म सहने वाला गुनहगार होता है।
हैं आप जी, आपसे ये सारी फैमिली प्रेशर में आके किए हैं, बाकी ये मेरे से बोलते हैं बीवी तो मैं ही हूँ।
अक्षरा जी ने बोला।
तो इसका मतलब ये होता है कि आप गुनहगार हैं और आपने गुनाह सहा है कहीं ना कहीं, तीन चार साल पाँच साल जो भी हुआ, आपके शादी का जो भी डेट हुआ मुझे याद नहीं है। आप जैसे Akshara Singh को हंस हंस के उनका मजाक उड़ा रही हो ना, आप तो बोल दे रही हो, लेकिन उनकी लाइफ पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है ना वो आप सोच भी नहीं सकती हो। और आपके बारे में अगर बात किया जाए ना तो आपने भी बहुत कम कुछ नहीं किया है। अगर आपके ये इंटरव्यू का बात पकड़ के और आप पे ही जब बोला जाए तो आप जवाब नहीं दे पाओगी।
मतलब आपकी मर्जी थी कि नहीं कि मतलब Pawan Singh से हम शादी करें?
मेरी शुरू से ही एक ही चीज़ थी कि मेरे पापा जहाँ बोलेंगे वहाँ हमें शादी करना है।
आपको
जैसे कि आपने बोला कि आप Pawan Singh से शादी नहीं कर रही थी, लेकिन आपके पापा ने करवाया क्योंकि उनकी खुशी थी। आप हमेशा चाहती थी कि जहाँ पे आपके पापा बोलेंगे आप वहीं पे शादी करोगी। तो मैं आपसे बोलना चाहती हूँ कि बहन, क्या आपके पापा चाहते हैं कि आपका डिवोर्स हो जाए? नहीं, नहीं चाहते हैं ना? तो आप अपने, तो आप बिना अपने पापा की मर्जी से क्यों डिवोर्स ले रही हो?
लेकिन फिर भी ले रही हो डिवोर्स।
खुद का फैसला क्यों सुना रही हो? आपके पापा ने तो पहले आके आपको बोला नहीं होगा कि डिवोर्स ले लो,
और क्या, आपको ये चीज़ तो मतलब शादी करने से पहले ही सोच लेना चाहिए था कि उसकी एक पत्नी पहले ही मर चुकी है, सुसाइड कर चुकी है।
सोच लेना चाहिए था। सुसाइड कर चुकी हैं, कुछ दिक्कत होगा।
हम्म,
जब आपको पता चला था कि अक्षरा सिंह तीन महीने की प्रेग्नेंट है, तभी आपने कोई एक्शन लिया होता तो बात समझ में आती, लेकिन आपकी बात कौन, आपकी बात पे कौन भरोसा करेगा कि अक्षरा सिंह तीन महीने की प्रेग्नेंट थी? और मान लो चलो अगर थी भी, अगर वो थी भी प्रेग्नेंट, तो आपको कोई हक नहीं बनता है किसी औरत को, किसी लेडीज को आप ऐसे ही बस कुछ सोचो ना समझो कुछ, खुद के लिए, खुद के बचाव में, खुद के पति को गिराने के लिए किसी को भी उसमें डाल दो।
जो कि अब वो लेडीज इन सब चीज़ों से बहुत दूर जा चुकी है।
हाँ, एक दूसरे का वो लोग एक दूसरे से इतना नफरत करते हैं, एक दूसरे को देखना नहीं चाहते हैं, गाना तक नहीं सुनते हैं, एक दूसरे के गाने पे स्टेज शो नहीं होता है, उनका स्टेज शो बंद हो जाता है।
हम्म,
तो गाइस मैं इतना ही कहना चाहती हूँ कि मेरा मकसद ये नहीं मैं किसी की बुराई भलाई नहीं कर रही हूँ, लेकिन बस मैं इतना कह रही हूँ कि ज्योति सिंह ने ये इंटरव्यू देखे ना, और ये जो शब्द बोला कि अक्षरा सिंह का अफेयर था, अक्षरा सिंह के साथ एक एक महीना रहते थे।
और और उसी इंटरव्यू में ये भी बोला है इन्होंने कि जिस शादी के दिन ही वो मुझे छोड़ के मुंबई चले गए थे, फिर मैंने कॉल किया था, अक्षरा सिंह ने फ़ोन उठाया था, बोली थी मैं उनकी गर्लफ्रेंड बोल रही हूँ।
हम्म।
अरे भाई उसी दिन तुमको पता चल गया था ना कि उसकी गर्लफ्रेंड है।
अरे यार फैशन डिजाइनर थी, तुम भी फैशन डिजाइनर थी, इतना तो जानती होगी फिल्म इंडस्ट्री में कौन Pawan Singh और अक्षरा सिंह की जोड़ी को नहीं जानता था।
हम्म,
तुमको भी इतना दिमाग तो होगा ही, साथ में रहते हैं फिल्म इंडस्ट्री में क्या होता है क्या नहीं होता, थोड़ा बहुत तो पता था।
हो गई, सब पता था।
और पहले भी न्यूज में आता था अक्षरा सिंह से शादी करेंगे या कुछ भी करेंगे, तो सब कुछ तुमको पता था, तुम जानबूझ के सब करी हो।
और क्या हो सकता है पैसे के लिए, भाई बड़ा आदमी है ये Pawan Singh, कोई छोटा आदमी तो है नहीं।
हम्म
शादी किया तलाक लेने के बहाने, भैया भैया दो करोड़ एक पाँच करोड़ मुझे दो तभी हम तलाक लेंगे, नहीं तो ऐसे तलाक लेंगे नहीं।
हम्म
ये भी हो सकता है। तो तुमको तो फर्स्ट नाइट को भी पता चल गया था उसकी गर्लफ्रेंड वो गर्लफ्रेंड के साथ है किसी होटल में।
तो आपको, तो आपको जो भी कहना है वो आप Pawan Singh के बारे में बोलो और Pawan Singh तुम्हारे बारे में बोलेंगे, है ना।
हाँ, इसमें अक्षरा सिंह को बोल रही हो।
अक्षरा सिंह को कुछ मत बोलो, तीन चार साल पहले उनके साथ जो कुछ भी हुआ था तब से उनको लोग ऐसे जानने लगे हैं कि उनको कोई भी कुछ भी बोल के चला जाएगा और पब्लिक चुपचाप सुन लेगी, वो चुपचाप शांति से कर लेंगे। नहीं तो और किसी एक्टर की में हिम्मत नहीं है कि किसी और एक्टर को ऐसा उल्टा सीधा बोल दें कि प्रेग्नेंट थी तीन महीने की, चार महीने की। ये माना जाए तो बहुत बड़ी बात है। और उनके माँ बाप नहीं है। तुम अपने पापा की खुशी के लिए शादी कर ली और उस पापा से पूछो जाके जो कि सुन रहा है अपनी बेटी का कि तीन महीने की प्रेग्नेंट थी, और मीडिया वाले उनसे इंटरव्यू में पूछ रहे हैं कि क्या आपकी बेटी प्रेग्नेंट थी तीन महीने की।
पूछो उस बाप से, उसके दिल पे क्या बीत रहा है। तुम तो ही ही करके बस कुछ भी बोल दी।
अरे भाई ये सब बात भी ना दब चुका था, इस बात को उठाना तुम्हारे लिए सही नहीं था।
और दोस्तों जिसको गलत लगे उसको हाथ जोड़ के सॉरी बोल रही हूँ, बिल्कुल सॉरी बोल रही हूँ, लेकिन जो मुझे सही लगा वो सही लगा। कुछ लोग आके बोल रहे हैं कि तुम लोग भैया भगवान बन गए हो, सही गलत क्या है अपनी सोच बता रहे हो, जो सही है वो बताओ, अपनी सोच मत बताओ। तो हमें जो सही लग रहा है हम वही बता रहे हैं, जो अपनी सोच भी बता रहे हैं और सच भी बता रहे हैं।
तो दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पर
और मेरे सपोर्टर आपको दिल से thank you.
दोस्तों अगली वीडियो किस आप लोग कमेंट करो किसके ऊपर हम लोग बनाएं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टाटा बाय बाय।